तो आज समझने वाले हैं थोड़ा सा समप करते चलते हैं पहले हमने लास्ट वीडियो में क्या समझा था तो लास्ट वीडियो में हमने अकांटिंग एक्वेशन समझी थी जिसमें हमने देखा था कि क्या होती है capital प्लस liabilities is equal to assets होते हैं ठीक है capital वो जो ओनर ने पैसा लगाया था और liability वो जो हम बाहर से बोरो करकर ले कर आए थे और जितना पैसा हमारी बिजनस में आ गया था उससे हम total assets जो हैं वो हम अपनी बिजनस में ले कर आए थे तो इसलिए जितना पैसा बिजनस में आ होता है business में कोई भी चीज आती है ज़ाती है तो उसको हम क्या कहते हैं business language में transaction कहते हैं वाके detail में transactions क्या होती है उसके लिए basic नमकी video बन रखी है तो आप प्लिस पहले वो consider करें उसको देखे समझें कि transactions क्या होती है और फिर तिनों के value में कुछ change आता हो चाहिए वो बढ़ता हो या decrease होता हो इन तिनों चीजों के value में अगर कुछ decrease या increase होता है या change आता है उसको हम कहते हैं transaction यानि के transaction के जो तीन main elements है वो क्या हो गए asset liability और capital तीक है इसके main one main element को effect करती हो या फिर two main elements को effect करती हो या फिर all the three main elements को effect करती हो यानि कि किसी transaction से या तुसका effect सिर्फ एक पर पड़े या फिर दो पर पड़े या फिर तीनों element so transactions effecting only one main element तो صرف एक element को effect करती हो या फिर फिर वो केवल liabilities को effect करती हो या फिर सिर्फ वो papitals को immunining कोफेक्प करती हो। तो तीनों में से किसी एक और को कवेक्ट करती हुई हो सकती है इसी तरहा transaction effect scribing two Main Elements तो दोमीन elements को waived करती हुए transactions भी होती है जैसे assets and abilities को effect कर रही हो या फिर asset हो capital को effect करती हो जा फिर liability और capital को effect करती हो ठीक है इस तरह से भी हो सकती है यह हो गई दो मीन elements को effect करती हुए transaction अब तीसरी टाइप के transactions कोन से होती है जो all the three main elements को effect करती है अब all the three main elements को अगर effect करेंगी तो क्या हो सकते है या तो तीनों increase हो सकते हैं या तीनों decrease हो सकते हैं देखो कोई भी transaction हो वो किसी भी element को कितने भी element को effect कर रही हो at the end हमारे पास क्या आना चाहिए जो हमारी accounting equation है वो क्या होनी चाहिए balanced होनी चाहिए अब यह जो हमने चार्ट देखा है इसको हम एक छोटी सी example के साथ समझते हैं देखते हैं एक छोटी सी example के साथ के यह transactions जो है कैसी एक- अब किया है जिससे हम समझेंगे तो सबसे पहले हम समझने वाले हैं उस transactions के बारे में जो सिर्फ एक element को effect करती हैं सिर्फ एक element और अभी हम करने वाले है एसे को effect करने वाले transactions जो जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में वैसे तो यह टमटर है और यह है अलू ठीक है हम अपनी life की examples ही रहते हैं आप सम आपको जानते हैं जैसे भी हमने accounting शुरू की थी plus one की तो first video ही हमने क्या की थी अपनी life की एक example ली थी जो हमारे daily life में होती है मैंने पहले ही काता accounting वही होती है जो हमारे daily life में चीज़े होती है पहले हमने example ली थी एक बच्चे की pocket money से ली थी ठीक है फिर हमने एक business शुरू किया था and then अब आज हमारे example ले रहे हैं प्याज टमटर और आलू के साथ तो इससे क्या है यह भी हमारे daily life में यूज होने वाली चीज़े है तो इसी को समझते हो इसी को पिंग कलर की एसेट और यह हो जाएंगे हमारे yellow कलर की capital ठीक है अब आपको पता हैं क्या होते हैं एसेट्स क्या होते हैं वो चीज़े होती हैं वो sources होते हैं जिने business ने own किया हो यारिके खरीदा हो उस पर उनका हक हो और उससे हमें economic benefit वी future में आने वाले हो और उसके कोई economic value भी होनी चाहिए rate to assets है यह हमारी capital है वो पैसा है जो business में लगाया जाता है owner के true और यहां पर है हमारी liability जो कि अभी है zero liability क्या होती है हमारी देनदारी यानि कि कि किसको हमें पैसा देना है अभी के लिए हमें किसी को कुछ नहीं देना तो यह हमारी example है और हमें पता है कि हम जो हमारी accounting equation है वो assets की equal होना चाहिए इन दोनों का जो plus है इन दोनों का plus वो किसके equal होना चाहिए assets की equal होना चाहिए तो देखिए हम पहले हम देख लेते हैं कि हमारी accounting equation जो है वो balanced है देखिए इन दोनों का plus अगर करें तो कितना होता है one two और यहां पर है zero तो यानि कि इस side पर हमारी accounting कितनी है तो अब हमें एक transaction देखते हैं हमारी first transaction तो हमें क्या करना है कि हमारा business है इन assets के साथ और इस capital के साथ हमने एक business शुरू किया और हमारे business के लिए हमें अपने business में ये red color के assets की जो है एक और जरूरत है हमें एक और red color का asset चाहिए अब कोई भी चीज हमें चाहिए तो उसको पाने के लिए कुछ ना कुछ तो देना भी पड़ता है red free में तो कोई चीज नहीं आती तो मैं क्या जो हो जिसने भी बिजनस शुरू किया है तो हम क्या करते हैं तो हम अपने इस pink color का asset को उठाते हैं और बजार जाते हैं ठीक है बजार गए और वहां पर देखा कि red color का asset है जो वह मिल रहा था तो हमने कहा कि हमें वह red color का asset चाहिए हमने उस दुकानदार से भाईया से या आप कहले जो भी red color का asset दे रहा था उसका सप्लायर है रेड कलर का हमने उसके पास गये हमने कहा कि हमने ये रेड कलर का asset चाहिए तो उसने कहा कि मुझे इसके बदले पिंक कलर का asset जो है उसको दे दिया और उसके बदले एक और red color का asset जो है वो ले आए ठीक है तो यह किया हमने pink color का दे दिया और red color का asset उसके बदले ले आए तो कुछ भी चीज पाने के लिए कुछ देना पड़ता है और हमने अपना red color asset को पाने के लिए हमने क्या किया यह pink color का asset जो है वो दे दिया याने कि अब जो transaction हुई उसमें हमारे इन तीनों चीजों के एक element में कुछ value में change आया है right change आया है na value में right क्या change आया है हमारे जो यह red color के asset है ठीक है न वो तो increase हो गई लेकिन यह pink color के asset था वो degrees हो गया value जो है उसकी कम हो गई कम क्या हो गई वो खतम ही हो गया हमारे जो business से वो चला गया right तो अभी जो transaction हुई है उसमें क्या हुआ है asset गया और asset ही आया right हमारे assets एक तरह के asset चला गया और दूसी तरह के asset आ गया यहनकि वो transactions हैं जो सिर्फ एक तरह के element को effect करती है और हमने पढ़ा echक करने वाला जिसमें क्या होता है कि कोई आसी transaction हो जिसमें asset के बदले ही asset लिया जाए यहनकि asset के जाने के बदले asset ही हम business में ले आए तो वो transactions होती है assets को effect करने वाली transaction only one element को effect करने वाली transactions तो आपको जब भी transaction देखनी है कोई भी transaction आपके सामने लिख्यों ही आएगी तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि उनके दो elements कौन से उसमें दो तीन कौन सा element उसमें effect हो रहा है क्या वो capital है asset है liability है कौन सा है ठीक है तो वो चीज़ आपको पहचानने है तो फिर किस चीज़ के बदले क्या आ रहा है ठीक है किस के बदले क्या आ रहा है वो चीज़ आपको देखनी है तो ये थी हमारी पहली example जिसमें हमने समझा कि कौन सी transactions होती है जिससे सर्फ और सिर्फ assets effect होते है तो वो transaction जिसमें asset के बदले asset जाता है तो वो transactions होती है जो सिर्फ asset को effect करती है अब हम इसी example को business की form में देखते है देखे बिजनस में तो ये देखो tomato और प्यास नहीं है बिजनस चीज़े हों के जो यूज करते है ठीक है business में for example जो red color का हमारा asset है ये क्या है machinery है तो ये क्या है हमारी machinery ठीक है और ये जो pink color का है वो है हमारा cash business में जो है हमारा cash तो red color का जो asset है वो है हमारी machinery उसको हम machinery देते हैं ठीक है machinery और ये है हमारा cash तो क्योंकि देखो मैंने पिछले जो अब हमने ये वहली example की थी तो तब हमने कहा किए था हमने ये pink color की asset के बदले रेड़ कट्या का झीट लिकन लेकराई थे लिकिन क्या है चीज वोगा होती के बदले चीजे लेने को वह बदले चीजे के लेने को चाहते हैं आब हम चीजों के बदले क्या करते हैं अपनी मουνी पे करते हैं और हमारी इंडिया की मनी का मोनेटरी यूनिट कौन सा है? तो वही जो कईश को री-प्रेजेंट करता है तो आप हमारे बिजनस में क्या होगा? बिजनस में तो टमाटर प्यास नहीं होगे न तो बिजनस में क्या होगा हमें मिशिनरी चाहिए हमारे पास एक मिशिनरी है तो हमें कुछ और मिशिनरी चाहिए उसके लिए हम जब मार्केट में जाते हैं मिशिनरी लेने के लिए तो उसके बदले हम क्या करते हैं कुछ कैश करते हैं तो हमने क्या किया हमने यह cash pay कर दिया और इस cash के बदले हम अपने business में क्या लेकर आ गए जो हमारी machinery है एक और machinery जो है वो हम लेकर आ गए तो यानि कि जैसे ही हमने cash pay किया यह वाला cash जो हमने क्या है assets है और यह जो cash है मैंने एक asset दे दिया और इसके बदले मैंने दूसरा asset जो है वो ले आई business में यानि कि यह जो transaction हुई cash के बदले मैंने जो machinery लेकर आई इसने क्या किया एक asset गया और एक asset आया इससे क्या हुआ सिर्फ एक asset ही effects हुए और हमारी देखो जो accounting equation है वो balanced है यहां का total है 2 और यहां का total भी है 2 तो इससे हमारी accounting equation क्या है balanced है और इसमें effect किसको किया सिर्फ assets को किया ऐसी transaction थी जिसने सिर्फ एक element को effect गया था क्योंकि same type का element जो है वो गया था और same type element ही आया है that is assets तो अब हम देखते हैं कि हमारी बाकिक elements कैसे effect होते हैं तो अब हम देखते हैं हमारी second example ठीक है इसमें क्या है कि जैसे आपको दिख रहा है कि हमारी business में क्या है यह हमारी visionary यानि कि red color का asset यह pink color का asset जो था हमारा cash capital जो हमारे owner ने business में पैसे लगाए हुए है और यह हमारी liability जो कि अभी zero है जो कि हमारी कोई भी देंदारी नहीं है तो क्यूंकि owner ने हमारे business में पैसा लगाया है invest किया है उसने पैसा तो वह भी तो return में कुछ उसे चाहिए होगा तो वह क्या कहता है कि मैंने आपके business में money लगाई है पैसा लगाई है capital लगाई है तो उसके बदले मुझे क्या दो interest दो तो हम क्या कर रहे है तो यह capital थी उसकी और हमारी accounting equation balance थी तो इस capital को invest करने के बदले हमें उसे interest pay करना था तो यह interest हमने उसको पी कर दिया यानिकि हमारी capital जो है यहां से निकल गई पैसा हमारे पास चला या कम हो रहा है, क्यूंकि उसको capital as interest दे रहे हैं, तो जो interest हम उसको दे रहे हैं, तो वो दे कहा रहे हैं हम उसको, तो हम उसकी capital में ही plus करते जाएंगे उसको दीया हुआ interest और ये हो गया उसका capital में उसका interest plus तो इससे क्या हो गई capital हमारी फिर से जितने amount से कम हुई थी उतने amount से increase हो गई अब जो हमने interest उसको pay करना था वापिस उसको capital में ही क्यों plus कर दिया क्योंकि जो भी जो भी चीज हमें owner को देनी होती है हम क्या करते है उसकी capital में ही उसको plus कर देते हैं क्योंकि वो पैसा होता है जो उसको business को चलाने के लिए लगाया होता है इसलिए वो पैसा जो as a interest उसे मिलता जाता है वो अपने capital में ही plus करवाता जाएगा ताकि वो business में ही दुबारा use हो जाए और इससे क्या होगा कि उसकी capital जब भी उसे चाहिए होगा जब भी उसको अपने personal use के लिए या किसी और purpose के लिए अगर उसे capital में से कुछ चाहिए तो वो draw कर सकता है हमने drawings पड़ी थी न तो जैसे जैसे capital as a profit होते हुए अगर यह बढ़ता जाएगा वैसे वैसे अगर उसे use करना होगा तो वो as a drawing यहां से लेके जा सकता है या फिर जब company बंद होगी और इसके assets बिकेंगे तब उसको अपना जो capital है वो वापिस मिल जाएगा लेकिन तब तक वो क्या करता है जो भी पैसा उसे देना होता है हमें as a interest तो वो क्या हो जाता है उसी की capital में plus हो जाता है इससे हमारी capital जो है जितने amount से कम हुई थी उतने ह amount से बढ़ जाती है ठीक है तो यानि कि same रहेगी हमारी capital और हमारी accounting equation भी क्या है वो balanced है अब इसको business के example में समझ लेते हैं for example हमारे business में जो capital owner ने लगाई हुई थी वो क्या थी वो 50 lakh rupees उसने हमारे business में पैसा लगाया था कितना capital लगाया था 50 lakh rupees और उसके बतले हम उसको क्या कर रहे हैं 30,000 rupees उसको हम ऐसा interest पे कर रहे हैं ठीक है तो जो 30,000 rupees हम उसको ऐसा interest पे करेंगे तो वो भी हम उसके पहले capital में minus कर देंगे क्यों क्योंकि हमने उसको interest पे किया तो वापिस उसके capital में plus कर देंगे 30,000 क्योंकि जो minus किया है उसको दिया है वो दिया कहा है capital में ही plus क तो जितना माइनस किया था उतना ही प्लस हो गया तो यह एक ट्रांजेक्शन थी जिसने कैपिटल को सिर्फ कैपिटल element को ही effect किया और हमारी accounting equation क्या थी balanced ही रही तो हमने दो example देख लें जिससे सिर्फ asset element effect हुआ और asset transaction देखें जिससे सिर्फ capital element ही effect हुआ तो हम वो transaction देख रहे हैं जिससे सिर्फ एक element effect होता है और हमारी accounting equation last में क्या रहती है balanced रहती है clear अब हम देख जांपल that is liability वो वाली transaction जो सिर्फ liabilities को effect कर से पहले हम bills payable के बारे में समझेंगे bills payable क्या होता है bills payable is a negotiable instrument जो transfer किया जा सके ऐसा return document होता है ठीक है return document जैसे sheet हो for example उस पे कुछ लिखा हो तो ऐसे return document होता है जिसमें जो buyer है goods का जाने कि जो चीजे खरीद कर लेकर आता है वो अपनी supplier को क्या करता है जो चीजे वो उधार पर लेकर आता है तो उधार पर लेकर आने के बदले वो उसको return में क्या देता है अपनी acceptance देता है कि ठीक है मैं इतनी amount मुझे उस person को इतने time period के बाद वो amount उसे वापिस करनी है तो वो यह जो चीज है वो acceptance वो उससे return में देकर आता है ताकि वो बाद में उसको उसके बिहाफ पर उससे जो है अपनी amount जो है वो claim कर सके तो इसलिए इसे return document कहा जाता है इससे क्या होता है कि जो creator है यानि कि जो supplier है goods का वो क्या कर सकता है एक तो अपना claim जो है वो court में जाकर उससे पैसे मांग सकता है अगर by chance को पैसे देने से मना कर दे और उसके बदले वो bill of bills payable को क्या कर सकता है discount भी करवा लेता है लेक अगर एक तो हो गया supplier ठीक है supplier जिसने goods को बेचा एक हो गया buyer जिसने goods को खरीदा अब मालो इसने इससे जो है वो अधार पर goods खरीद लेकिन उसके बदले क्या होगा वो return में लिख कर देगा कि ठीक है मुझे इतने पैसे तुझे इतने time period के बाद वो देनी है तो वो थात में नीच अपनी sign करेगा जिससे क्या हो जाएगा कि उसमें accept कर लिया कि हां मुझे इतने पैसे अपनी supplier को वापिस करने है अब इसके बदले जो यह है जो supplier है वो क्या कर सकता है एक तो maturity date आने पे मतलब जब इसने कह कि मुझे तीन महीने बाद मैं तुझे पैसे वापिस करूँगा तो तीन महीने बाद जो है वो जाकर अपने पैसे वापिस ले सकता है और अगर पैसे वो ना दे तो उस return document के बदले वो court में जाकर अपने पैसे जो है वो claim कर सकता है और क्या कर सकता है कि for example उसे अभी पैसे लेके आ सकता है तो bank क्या कहेगा ठीक है हम आपको इन bills के बदले पैसे आज दे देते हैं और हम बाद में तीन महीने के बाद जाकर हम जाकर इससे पैसे ले लेंगे आपके बदले हम लेकर आएंगे तीन महंत के बाद इससे पैसे तो यह फाइदा होता है bills payable का इसलिए creditors को bills payable जो है issue किये जाते है bills मतलब bills जो amount ने वापिस करनी और payable मतलब जो अब pay करनी बाकी है बिल दिया है payment की नहीं है लेकिन payment करने का सिरफ वादा किया है तो payable मींस जो अभी pay करनी बाकी है bills payable is a negotiable instrument that means वो transfer किया दा सकता है return document है जिसमें जो buyer है वो क्या करता है accept करता है कि वो certain money जो है यानि कि fixed amount of money जो उसमें लिखी होगी वो pay कर रहेगा to the certain person यानि कि creator को अपने उसका नाम लिखकर time period लिखकर कहता है कि हां मैं इस बंदे को इतने time period के बाद इतनी money जो है वो pay करूँगा बाकि इसका format और इसकी जितनी भी accounting treatment है वो हम bill of exchange के chapter में पढ़ेंगे तो अब भी हम देख रहे थे liability की एक transaction वो transaction जो सिर्फ liability element को effect करती है तो इसके लिए हम अपनी example बनाते है यह रहे हमारे assets जिसमें हमारे पस machinery है 2000 रुपीज की हमारे पस cash है 1000 रुपीज का और stock है 1000 रुपीज का इस side हमारी capital है capital में 2000 रुपीज की capital है और interest जो है वो 1000 रुपीज का है हमने इससे पहले वली example में समझा था कि interest जो होता है जो capital पर pay किया जाता है owner को तो वापिस उसकी capital में ही plus हो जाता है तो यह वो thousand rupees है जो हमने उसकी capital में ही plus कर दिया तो assets total कितने होगे 2 plus 1 plus 1 4000 rupees यानि कि assets हमारी side पे 4000 rupees है और यह दर हमारे capital कितनी होगे 3000 rupees और हमने यह stock लिया था हम यह stock लेकर आये थे ठीक है उसके बदले हमने क्या हम credit पर लेकर आये यानि कि उधार पर लेकर आये इसलिए liability side पे हमारी जो creditors है वो कितने के है 1000 rupees के जो है वो creditors अभी खड़े है यानि कि creditors के पास 1000 rupees जो है हमें अभी वापिस करने है यह हमारी example है सिर्फ यहां तक कि अभी हमारी example है 4000 के assets है 3000 के हमारी capital है और 1000 rupees के हमारे creditors है अभी देखिए कि हमारी accounting equation है क्या वो balanced है capital plus liability कितने हो गए 2 plus 1 plus 1 4000 rupees और इसी तरह assets कितने हो गए 4000 that means हमारी accounting equation अभी क्या है balanced है तो अभी क्या किया हमारे business ने उसने क्या किया कि जो creditors है 1000 rupees के उसको क्या करते है कुछ bills issue कर देते है कौनसे bills payable यानि कि हम return में document में उनको लिख कर दे देते है कि हम जो है आपको इतना bill pay करेंगे आने वाले time पे clear तो उन्होंने क्या किया हमारे business ने कुछ जो है amount creditors से वो क्या कर दी bills payable उनको issue कर दिया तो कितने के किये for example उन्हें 500 rupees के bills जो है वो issue कर दिये creditors को जब creditors को bills issue कर दिये तो हमारे account में क्या record होगा कि कितने की bills issue हो गए 500 rupees के bills issue हो गए तो जब 500 rupees के bills issue हो गए तो creditors क्या हो जाएंगे decrease हो जाएंगे घट जाएंगे उतनी अमाउंट से तो यह रही हमरी example हमने क्या क्राइटर्स को reduce कर दिया और यहां पर क्राइटर्स के आ गए 500 से और बिल्स पेबल जो निया account बन गया वो कितने सब आ गया 500 रुपीज अब देखिए इस पूरी जो हमने example की इसमें effect किस पर पढ़ा सिर्फ liability पर पढ़ा क्राइटर्स कम हो गए लेकिन वही liability side जो है बिल्स पेबल बढ़ गए अभी वादा ही किया है हमने pay करने का भी pay किया नहीं है तो बिल्स पेबल सिर्फ उनको bill issue किया है कितने की किया है 500 रुपीज यानि कि हमारे business में कितने के bills है 500 रुपीज के bills है जिनके बदले हमें पैसा देना ही होगा और credit कितने की है 500 रुपीज की credit हजार से घटकर कितने पर आ गए 500 उपे तो total कितना हो गया thousand ही रहा total तो total में तो कोई difference नहीं आया तो अब bills payable issue करने के बाद क्या हमारी accounting equation जो है वो balanced है 2,1 प्लस 1,4 2,1 प्लस ये total में हो गया 1000 तो ये भी कितना हो गया 4000 तो 4000 is equal to 4000 हमारी accounting equation क्या है balanced है तो ये थी transactions जो कि सिर्फ एक element को effect करती है हमने सबसे पहले asset का देखा फिर capital का देखा फिर liability का देखा जब भी जो transaction सिर्फ एक element को effect करेगी उसमें एक तो ये होगा कि उसी element में एक चीज़ बढ़री होगी और same amount से एक चीज़ कम होरी होगी जैसे यहां पे 500 कम होगे तो same amount से bills payable जो है वो बढ़ गए ठीक है यानि कि जब इस सिर्फ एक element effect होता है तो वहाँ पे same amount से एक चीज़ बढ़ती है और एक चीज़ घटती है दोनों एक साथ increase या एक साथ decrease नहीं हो सकती एक increase होगी दूसरी decrease होगी और दूसरा point क्या है जब भी हम ये इसमें सिर्फ एक element जो है वो involved होता है उसमें क्या होता है जो हमारी पहली example थी जिसमें क्या था 4000 is equal to 4000 तो इस factor transaction का डालने के बाद जो हमारी accounting equation होगी उसमें भी कुछ plus या minus नहीं होगा वो भी 4000 is equal to 4000 ही रहेगी उसमें कुछ भी increase decrease नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि हमने पहली बोला ना कि एक element जब involved होता है सिर्फ एक element उसमें सेम अमाउंट से एक चीज़ घटती है तो दूसी चीज़ बढ़ जाती है तो दोनों का effect क्या हो जाता है आपस में nullify हो जाता है that means cancel हो जाता है तो effect वहीं जाता है जहां पर देखो 500 से अगर चीज़ कम हुई थी तो वहीं 500 से चीज़ जो है वह हमारी बढ़ भी गई तो वही effect खतम होके 1000 पर ही हमारी liability रहेगी तो overall जो effect होता है वह नल हो जाता है जिससे क्या होता है हमारी जो first example जहां से शुरू हुई थी वही 4000 is equal to 4000 रहती है तो यह थी transactions की examples तो अभी एके करके transactions सभी को हम detail में पढ़ेंगी